और अभी हमारे साथ यहाँ से प्राचार्य प्रोफेसर डॉक्टर तारकेश्वर पंडित जी जुड़ने वाले हैं। तमाम मुद्दे पे बातचीत करेंगे कि कॉलेज में जिस तरीके से पढ़ाई होते हैं, बहुत जगहों पे कॉलेज को सरकारी सिस्टम के लिए ही रखा जाता है, लेकिन DC College में अगर देखा जाए तो चूँकि सर जो है यहाँ पे लगातार छः साल अब कंप्लीट होने वाला है, चौबीस अगस्त को इनका जो है छः साल यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। तो इस अवधि में यहाँ पठन पाठन की क्या कुछ व्यवस्थाएँ रही और कॉलेज का सिस्टम कितना जो है दुरुस्त हुआ और आगे का क्या कुछ प्लान है, इसी मुद्दे पे तारकिशोर पंडित सर जुड़ गए हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर Nation Tv Bihar पे। सर अगर कॉलेज की बात करें तो आए दिन देखा जाता है कि कॉलेज को मतलब सरकारी वर्क के लिए ही काम किया जाता है। अब अब ए, आपको आर एन कॉलेज को ले लीजिए, उसमें ज़्यादातर सरकारी वर्क ही होते हैं, पढ़ाई जो है एकदम बाधित है, कॉलेज में स्टूडेंट आना नहीं चाहते हैं। और एक और इधर आप देख सकते हैं कि बिहार यूनिवर्सिटी जो है हमेशा से लिटिल तीफी रहती है, सही पे सही से एग्ज़ाम समय पे नहीं ले पा रही है। तो तमाम मुद्दे हैं, क्या कुछ कहेंगे सर इस मुद्दे पे आप?
देखिए, ये सेशन लेट का कारण जो है वह कोरोना भी है। कोरोना के कारण सेशन लेट हुआ। तब बिहार के तमाम विश्वविद्यालयों में करीब करीब सेशन लेट ही चल रहे हैं। जहाँ तक सरकारी महाविद्यालय का सवाल है कि वहाँ सिर्फ सरकारी सरकारी ही काम होते हैं, ऐसा नहीं है। हम लोग छात्रों के लिए काम करते हैं, सरकारी काम तो करते ही हैं, विश्वविद्यालय का जो काम होता है करते ही हैं, लेकिन छात्रों का भी काम करते हैं। जो छात्र यहाँ आते हैं, हमारे शिक्षक प्रबुद्ध हैं, विद्वान हैं, वे लड़कों का क्लास लेते हैं और उनको संतुष्ट करने का प्रयास करते हैं।
सर मतलब होता है ना कि ज़्यादातर काम सरकारी, इसलिए मैंने कहा कि पढ़ाई कॉलेज में होता ही नहीं है। एक कहावत है कि नॉट नॉलेज विदाउट कॉलेज. अब ज़्यादातर स्टूडेंट जो है कॉलेज में पढ़ने ही नहीं आते हैं, जानते हैं कि सरकार का जो कॉलेज है उसमें पढ़ाई नहीं होता है। यही कारण है कि प्राइवेट कॉलेज में जाके जो है बच्चे पढ़ रहे हैं, सरकारी में नाम लिखवाए हुए हैं। अब हमको लगता है कि DC College में ही बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे, करीब सैकड़ों की संख्या में ऐसे स्टूडेंट होंगे सर, जो वैशाली ज़िले के अलग डिस्ट्रिक्ट से भी होंगे। तो पढ़ाई तो कहीं ना कहीं से बाधित है कॉलेज में। आपके रीजन में सर यहाँ जो DC College है, पढ़ाई कितना जो है हैंडल हो पाया है?
हमारे यहाँ प्रतिदिन कम से कम दो या तीन क्लास चलता ही है, है ना। लड़के जो भी आते हैं, दस आवें, पंद्रह आवें, बीस आवें, जो भी लड़के आते हैं उन उनका क्लास अरेंज होता है। टीचर
DC College में सर जो है कौन कौन से संकाय का यहाँ पढ़ाई होता है?
कला और विज्ञान, कला और विज्ञान संकाय यहाँ है, जिसमें तेरह विषय हैं।
कॉमर्स,
Physics, chemistry, botany, zoology, psychology, अर्थशास्त्र, राजनीति विज्ञान, हिंदी, उर्दू, दर्शन शास्त्र ये आदि आदि विषय यहाँ हैं। और उन विषयों में जो हमारे यहाँ रेगुलर टीचर हैं और जो गेस्ट फैकल्टी हैं, करीब करीब लड़कों को सभी टीचर को लड़कों का मोबाइल लड़कों का मोबाइल नंबर दे दिया गया है। मोबाइल से संपर्क करते हैं और उनको यहाँ बुलाने का प्रयास करते हैं। लड़के जो आते हैं उनको वो पढ़ाते हैं।
यहाँ पे सात निश्चय के तहत आपके कॉलेज में वाईफाई की भी व्यवस्था की गई है, क्या वाकई में अभी एक्टिव है?
हाँ, वाईफाई एक्टिव है हमारे यहाँ। वाईफाई एक्टिव है। हर महीने इंजीनियर उसके आते हैं और उसको चेक करते हैं। वाईफाई से मेरा काम चलता है या लड़के भी वाईफाई का उपयोग कैंपस में करते हैं।
कितना देर का रहता है यहाँ?
यहाँ तो चलता है करीब दस बजे से लेकर के चार बजे, साढ़े चार बजे तक, जब तक लड़के रहते हैं, टीचर रहते हैं, वाईफाई ऑन ही। वैसे तो चौबीस घंटे वाईफाई ऑन ही रहते हैं, है ना, लेकिन उसका उपयोग लड़के महाविद्यालय परिसर में जब तक रहते हैं करते हैं।
अच्छा सर, सात निश्चय योजना के तहत अगर इस कॉलेज की बात करें, कौन कौन से योजना पे अभी काम हो रहा है यहाँ पे? बहुत सारे ऐसे भी हैं जो डीआरसीसी से भी लोन लेके कॉलेज में पढ़ाई करते हैं, अलग अलग फैकल्टी, यहाँ क्या कुछ व्यवस्था है?
यहाँ वैसी व्यवस्था नहीं है। यहाँ जो है छात्रों को छात्रवृत्ति जो दी जाती है उस पर भी काम होता है। या ऑनलाइन लड़के छात्रवृत्ति के फॉर्म का फॉर्म भरते हैं और हार्ड कॉपी यहाँ जमा करते हैं, जिसका अपडेट कर विश्वविद्यालय को भेजा जाता है। बहुत से लड़कों को यहाँ से छात्रवृत्ति भी मिल चुकी है।
कितना मतलब क्या क्या फैसिलिटी है DC College में? पुस्तकालय ये सब है एक्टिव कि नहीं है?
DC College में पुस्तकालय की सुविधा है, वाईफाई की सुविधा है, पेयजल की सुविधा है, जहाँ छात्रों को बैठने की व्यवस्था है।
परीक्षा हॉल, परीक्षा हॉल
व्यवस्था परीक्षा हॉल यहाँ सरकारी नहीं है, लेकिन यहाँ जितने भी वर्ग हैं उसमें परीक्षा आयोजित किया जाता है। विश्वविद्यालय से जो केंद्र निर्धारित किए जाते हैं, जो छात्र छात्रों की संख्या होती है, उसकी परीक्षाएँ यहाँ शांतिपूर्ण ढंग से कदाचार मुक्त परीक्षा हम लोग आयोजित करते हैं।
इस कॉलेज के आगे सड़क के साइड में दुकान है, मार्केट बना हुआ है, कहा जा रहा है कि वो अतिक्रमण किया हुआ है, किसके द्वारा अतिक्रमण है, उसके लिए क्या कुछ आपने व्यवस्थाएँ करवाई?
जब मैं इस महाविद्यालय में आया उसी समय से ये अतिक्रमण मैं देख रहा हूँ। उससे पहले एनएचआई द्वारा महाविद्यालय को महाविद्यालय की ज़मीन से संबंधित ज़मीन का मुआवजा दिया गया। इसके बाद हमने प्रशासन को सूचित किया कि भाई ये ज़मीन जो है वो इंक्रोचमेंट है सरकारी ज़मीन का, महाविद्यालय के आगे की ज़मीन का जो है वो इंक्रोचमेंट प्राइवेट व्यक्तियों द्वारा कर लिया गया है, इसको खाली कराया जाए। हमने जिलाधिकारी से लेकर थाना और अंचलाधिकारी तक प्रयास किया, लेकिन किन्हीं ने इस पर ध्यान नहीं दिया और समस्या जस की तस बनी हुई है। आप देख सकते हैं कि अधू आधा अधूरा मकान बनाए हुए हैं लोग, लेकिन इसको हटाने के लिए कोई प्रशासन द्वारा प्रयास नहीं किया गया।
फंड ये सब भी आया था कॉलेज में जो है कुछ विकास की योजनाओं के लिए कहा जा रहा है कि कुछ फंड भी अलॉटमेंट किया गया था इस कॉलेज को।
नहीं, फंड कोई अलॉटमेंट नहीं है है ना। विश्वविद्यालय की ओर से महाविद्यालय का जो फंड था उसी को महाविद्यालय को ट्रांसफ़र किया गया और उसी फंड से महाविद्यालय का विकास हुआ। सरकारी कोई फंड यहाँ नहीं मिला और आज भी महाविद्यालय के विकास कोष में जो पैसे हैं या छात्रों से विकास कोष के नाम पर जो पैसे लिए जाते हैं उसी से विकास किया जाता है, कहीं दूसरी जगह से पैसे नहीं आते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया sir. Tarkeshwar Pandit exclusive और Nation Tv Bihar जुड़ गए थे। तमाम मुद्दे पे सर ने अपनी बात को रखा है। एक्सक्लूसिव न्यूज़ के लिए बस इतना ही, लेकिन अन्य खबरों के लिए लगातार जुड़े रहें Nation Tv Bihar के साथ।